डिस्क्लेमर, हम वाक और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता के बारे में भारतीय संविधान के अनुच्छेद 19 का पुरजोर समर्थन करते हैं। उदाहरणों, छवियों और संदर्भों सहित यह वीडियो केवल मनोरंजन, सूचना और शैक्षिक उद्देश्यों के लिए प्रदान किया गया है और चैनल किसी भी अवैध गतिविधियों को बढ़ावा या प्रोत्साहित नहीं करता है। हमारा मकसद केवल समाज जागृत करना है।
जय हिंद दोस्तों। इस्लाम दुनिया का इकलौता ऐसा दीन होगा जो गैर मुस्लिमों को जानवरों से भी बदतर बताता है। इस्लामी किताबों में बहुत सारी बातें ऐसी लिखी हैं जो पूरी इंसानियत को शर्मसार करती हैं। इस्लामिक स्कॉलर से इस पर सवाल करो तो वो कभी भी किसी भी बात का सीधा सीधा जवाब नहीं देता है, क्योंकि वो जानता है कि उसकी किताबों में जो लिखा है वो इंसानियत के खिलाफ है। आप साहिल भाई के इस डिबेट को देखकर कमेंट बॉक्स में लिख के बताइए कि साहिल भाई के किन सवालों का जवाब इस मौलाना ने सीधे सीधे तौर पर दिया है।
इमाम भाई, मुझे ये बताइए कि ये जो हमारे देश के जो सैनिक है, फौजी है या फ्रीडम फाइटर्स जो गुजरे हैं, नॉन मोमिन, ठीक है, हिंदू क्रिश्चियन पकड़ लीजिए आप, पारसी पकड़ लीजिए, कोई भी, तो उन्होंने अपनी जानें निछावर कर दी आपकी मेरी हिफाजत के लिए, देश की रक्षा के लिए, तो क्या वो अल्लाह उनको जन्नत में डालेगा या जहन्नम में डालेगा?
हम्म। हाँ। हम्म। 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 अच्छा, मुझे अब मैं इसी से रिलेटेड एक सवाल पूछता हूँ आपको। मुझे ये बताओ, अगर कोई, सुनिए सुनिए, पहले आपने पूछ लिया, मेरे भी सवाल का जवाब दो।
बिल्कुल पूछिए।
अगर कोई सोल्जर है, फ्रीडम फाइटर है, अगर वो यहाँ पे आ जाए, उसके घर पे आ जाए, इंडिया में आ जाए और दो लोगों का वो कत्ल कर दे, वो मर्डर कर दे, तो उसको कानून क्या बोलेगा, क्या करेगा?
हाँ। हाँ, उसको सजा मिलेगी, सजा मिलेगी,
क्यों? क्यों, वो तो सोल्जर है ना।
क्योंकि उसने, हाँ, उससे फर्क नहीं पड़ता है। अगर सोल्जर है, उन्होंने, अगर सोल्जर ने गलत काम किया है तो बाकायदा उस पर इंक्वायरी बैठती है, पूरा प्रोसेस होता है, वो उसमें प्रॉब्लम नहीं है।
हाँ। हाँ, अच्छा।
मैं आपसे ये कह रहा हूं कि वो सोल्जर, मैं अपनी बात तो रख लूं, अरे मेरी बात तो कंप्लीट करने दो।
मैं आपको जवाब ही देता हूँ। हाँ, रख लीजिए।
मैंने आपके सवाल का जवाब दे दिया है।
ओके ओके।
मैं कह रहा हूं वो सोल्जर जिसपे किसी की इंक्वायरी नहीं बैठी है या उसने कुछ गलत काम भी किया था, उसको सजा मिल गई, वो सजा पूरी हो गई, उसको समझो फिर से आर्मी में लिया गया और देश की रक्षा में उसकी जान चली गई। अब बताइए, मैंने आपके सवाल का जवाब दे दिया, मुझे पहले मेरे सवाल का भी जवाब आपको देना था, उसके बाद सवाल करना चाहिए था, लेकिन आपने सवाल कर लिया।
हम्म।
मैं आपसे फिर से पूछता हूं, क्या ऐसे फौजी, ऐसे फ्रीडम फाइटर को जन्नत मिलेगी?
हम्म। हम्म।
अल्लाह उनको जन्नत में डालेंगे या जहन्नम में सड़ाएंगे?
अच्छा, मैं जवाब दूं भाई?
हाँ, दो ना जनाब।
हाँ, जैसा आपने बोले कि, जैसा मैंने आपको सवाल किया था कि आपने बोले कि जिसने अगर मर्डर किया है तो उसको सजा मिलेगी, सही है? अगर 1947 में लिखा गया कानून के हिसाब से, कॉन्स्टिट्यूशन के हिसाब से, एक सोल्जर को अगर वो मर्डर करता है तो उसको मौत की सजा मिल रही है।
बिल्कुल बिल्कुल। हम्म। हाँ।
तो जब अल्लाह ताला ने पूरी दुनिया को बनाया, तुमको हमको, उस पूरी दुनिया को बनाया है, वो कोई लॉ लिखता है, वो कानून लिखता है, और उसका तुम अगर फॉलो नहीं करते हो तो वो क्या वो सजा नहीं देगा?
हाँ। हम्म। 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 नहीं तो ठीक है, तो इस हिसाब से उनको जहन्नम में डालेगा ना अल्लाह।
बिल्कुल बिल्कुल।
अच्छा, और आप इस बात से राजी है कि हमारे देशभक्त जो है और जो हमारे जो फौजी है, सैनिक है, उनको जहन्नम में डालना चाहिए, आप इससे इत्तेफाक रखते हो?
हम्म, भैया मेरी बात सुन लो आप पहले, ठीक है? मैं जो Quran शरीफ में लिखा है उसे हर बात पे एक एक हर्फ से मैं इत्तेफाक रखता हूँ, ठीक है?
तो इस बात से इत्तेफाक रखते हो ना आप?
अब बिल्कुल रखता हूँ मैं। अब मेरी बात सुन लो पहले आप।
अच्छा, भगत सिंह, अभी अभी मैं स्पेसिफिक पूछता हूँ, अभी जो हमारे भगत सिंह थे वो भी कोई मोमिन तो थे नहीं, ठीक है?
हम्म हम्म हम्म।
अब वो उनको अल्लाह जन्नत में डालेगा या जहन्नम में जलाएगा?
अभी Quran में क्या लिखा है?
अरे आपसे पूछ रहा हूं ना, सीधा सिंपल जवाब दो। अब आप घबरा क्यों रहे हो?
मैं किसको फॉलो करता हूँ? मैं घबरा नहीं रहा हूँ, मैं इसके लिए आया हूँ आपके साथ में कि वीडियो वीडियो कॉल ये करके कि मैं आपसे घबराता था तो मैं आपसे बात नहीं करता था।
इस्लाम के हिसाब से पूछ रहा हूँ। बहुत जबरदस्त, I really appreciate that, लेकिन इस जवाब से आप घबरा रहे हैं।
तो सीधा जवाब दीजिए बस।
जिसको ये नहीं पता कि मैं क्या फॉलो करूँ, मैं उससे क्यों घबराऊँ?
नहीं, ये बहुत अच्छी है, लेकिन ये सवाल से आप घबरा रहे हैं। क्या भगत सिंह जन्नत, क्या अल्लाह जन्नत में डालेगा?
तो मुझे अच्छे से
अरे इमाम भाई, मेरे सवाल का जवाब तो दे दो।
सुनिए ना, आप मेरे पास सुन लिए फिर आप बोलिए। ये मुझे अच्छे से, मैं वही पूछ रहा हूँ आपसे। अच्छा, आपको आप सवाल पूछ रहे हो, मुझे पूछने का हक नहीं है क्या?
है ना, मैं आपने सवाल किया, मैंने जवाब दिया ना भाई।
हाँ,
तो भगत सिंह साहब को मैं मेरा पहले सवाल सुन लो, इसके बाद आप मेरे को सवाल करो।
तो फिर मैं किसको, मुझे बात सुनो। हाँ, मैं
सुनो मेरी बात। भगत सिंह को जन्नत में डालेगा अल्लाह के जहन्नम में डालेगा, इसका जवाब दे दो, फिर मेरे से सवाल करो।
आपका सवाल सुन लिया क्या?
जी।
दे रहा हूँ आपको, उसी का जवाब दे रहा हूँ, आप सुन नहीं रहे।
हम्म
ठीक है। अभी मुझे बोलो Quran शरीफ में क्या लिखा है कि जो अल्लाह को फॉलो नहीं करता, अल्लाह को एक अल्लाह नहीं मानता, उसके लिए सजा क्या है?
हम्म हम्म।
क्या सजा है, आपसे पूछ रहा हूँ।
जहन्नम में डालेगा, जहन्नम में, जहन्नम में। हाँ,
बस वही सजा है फिर सब।
तो भगत सिंह साहब को भी जहन्नम में फेंकेंगे ना अल्लाह, जलाएंगे ना?
तो जो अल्लाह का इनकार करता है उन सबको,
उसमें भगत सिंह साहब शामिल है कि नहीं है?
सारे लोग शामिल है उसके अंदर। मैं बोल रहा हूँ ना, जो इनकार करता है वो सारे लोग शामिल है उसमें।
हाँ, भगत सिंह साहब भी शामिल है ना, गांधी जी भी शामिल है।
हाँ बोल रहा हूँ। हाँ सब हाँ बोल रहा हूँ मैं।
इसकी आंखों में जरा सी भी शर्म नहीं दिखाई दे रही है ये कहते हुए कि गैर मुस्लिम देशभक्तों को इस्लाम के मुताबिक जहन्नुम में भेजा जाएगा।
अच्छा, ये एक लास्ट में इस बारे में पूछूंगा आपसे कि ये जो हमारे क्या नाम है इसका, रवीश कुमार साहब एनडीटीवी वाले, इनको भी जहन्नम मिलेगी या जन्नत मिलेगी अगर इसी हाल में मर गए तो?
हम्म हम्म। अल्लाह को मानते हैं क्या?
नहीं मानते, और इसी हाल में अगर मर गए,
तो उसके लिए क्या सजा है?
इस्लाम के हिसाब से जहन्नम है।
बस फिर अब उसका इसमें सवाल करने की क्या आपको मतलब ये
आपसे सुनना चाहते हैं ना हम, आपसे सुनना चाहते हैं।
लो भाई रवीश कुमार साहब भी सुन लो, आप भी।
नहीं। अच्छा, बताओ, अगर आपको ऐसा लग रहा है कि हंसने से सामने वाला हो जाएगा तो मैं आपसे ज्यादा कर सकता हूँ, है क्या नहीं?
एक मिनट, एक मिनट, इमाम भाई, नहीं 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 नहीं, मैं आपके लिए नहीं, अरे भाई मैं आपके लिए नहीं हंस रहा हूँ, आप मेरे अच्छे भाई हैं। मैं कह रहा हूँ रवीश कुमार के लिए हंस रहा हूँ, आपके लिए नहीं हंस रहा हूँ। मैं रवीश कुमार साहब के लिए हंस रहा हूँ कि लो भाई रवीश कुमार साहब, आप भी जहन्नम में ही जाने वाले हो।
हम्म। आप साहिल भाई सुन लो,
<laughs>
सुन लो, मेरी बात सुन लो। आप अगर आप इंडिविजुअल नेम ले लेके पूछेंगे तो रूल बदल जाएगा क्या?
नहीं बदलेगा।
फिर
हाँ, नहीं, इसी वजह से। लेकिन देखिए मसला ये है ना कि आप, हाँ मैं बताता हूँ आपको मैं क्यों पूछ रहा हूँ।
बार बार क्यों? पूछ लो, पूछ।
मैं इसलिए पूछ रहा हूं आपसे क्योंकि मैं आम मुसलमानों को ये बताना चाहता हूं कि इस्लाम के नजदीक ना देश भक्ति की कोई वैल्यू है, ना देश के सैनिक है उनकी कोई वैल्यू है।
हाँ।
इस्लाम के नजदीक सिर्फ और सिर्फ ईमान की वैल्यू है, वरना एक इंसान इस्लाम के नजदीक उसको जहन्नम में ही डाला जाएगा और वहीं पे वो सड़ेंगे हमेशा हमेशा के लिए।
अच्छा मुझे बोलो, अब मुझे ये बोलो, कानून के हिसाब से मतलब ये चलता है जो, क्या आपके हिसाब से चलेगा?
ये आपका इस्लाम में बताना चाह रहा है। हाँ, कानून के हिसाब से।
अच्छा, आपका अब इस्लाम में ये भी लिखा है कि जिस देश में आप रह रहे हो उससे ईमानदार रहो, सही है?
किधर है बताओ, किधर है बताओ, किधर है बताओ।
हाँ। अच्छा अभी,
कहीं नहीं लिखा, ज़ईफ हदीस भी नहीं मिलती है।
नहीं, एक मिनट एक मिनट एक मिनट, हमारे भाई दिखाएंगे, बताओ।
अच्छा, आपका ईमेल आईडी तो मैं आपको पूरा ये भेजता हूँ
अच्छा, वो कूड़े वाली हदीस भी सुनी है आपने?
भाई। सुनो सुनो, आप ये जो मोहतरमा को आपने बिठाया है बैक the camera, उनको सामने लाओ, ठीक है? अरे हंसने से कुछ
मुझे साइड पे रहने दें, आप जवाब दें।
अरे मैं हूं ना भाई।
मेरी शक्ल देख के कि आपको जन्नत ज्यादा मिल जाएगी, 2 इंच की ज्यादा जन्नत एक्स्ट्रा जगह मिल जाएगी।
नहीं नहीं, मुझे एक बात बोलो, अभी देखो आप चिढ़ रहे हो, आप लोग चिढ़ रहे हो, चिढ़ो
नहीं नहीं
क्या कर रहे
मत।
चिढ़ते।
बाबा, दलील दो।
फजूल बात करें जिसका टॉपिक से कोई लेना देना ही नहीं है।
देखो आप अगर
आप टॉपिक पे बात करें, आपको मेरी शक्ल का क्या पड़ा है? आप हूरें
अरे नहीं, आप बैक the
अच्छा, वो
देखें जन्नत में जाके
कैमरा बात करो,
प्रीति
हमारी।
तो ओपनली बात करो।
ह्यूमन जी, प्रीति ह्यूमन जी वो आपके, प्रीति ह्यूमन जी वो आपके लिए नहीं बोल रहे थे, वो इमाम साहब के लिए बोल रहे थे।
मैं तो आपसे ओपनली बात कर रहा हूँ।
अच्छा, मैं लड़की तो मैं बैठी हूँ, इमाम तो लड़की नहीं है, तो फिर मैं ही मुझे गुस्सा लगेगा ना आपकी बात का।
बात करो, वो ऑनलाइन आके बात कर रहे हैं, जब आप बात कर रहे हो तो सामने आओ, चुप के क्यों बात करो?
हम कोई मर नहीं रहे आपसे बात करने के लिए, आप हमारी स्ट्रीम पे आए हैं, हम मर नहीं रहे आपसे बात करने के लिए।
अच्छा, नहीं तो आप जो गलत बोल रहे हो ना, जो इस्लाम के बारे में गलत फैला रहे हो आप,
सर दलील दे कि कहाँ लिखा है मुल्क से मोहब्बत करो, वापस दलील पर आए।
अल्लाह ने रोजी रोटी ना लीक भेजी है।
कहीं पढ़ा है या सुना है आपने बस?
अच्छा, सब जन एक साथ अगर बोलेंगे ना तो किसी की आवाज नहीं आएगी। एक मिनट रुक जाओ। गगन गुप्ता जी कह रहे हैं, I want to learn how you handle so much hate and negative energies, I wish you receive 100 times love compensating for that hate. बहुत बहुत शुक्रिया सर आपका। अच्छा, तो ये बात तो बिल्कुल क्लियर हो गई है कि हमारे जो इमाम शेख भाई है ये इस्लाम के, एक तो मैं इनको रियली अप्रिशिएट करूंगा कि इन्होंने कोई जलेबी नहीं बनाई और जो हकीकत थी उन्होंने उसको बयान किया, and I really appreciate him for that. लेकिन इमाम भाई उस चीज से मुत्तफिक भी है। ये थोड़ा सदमे की बात है और हमारे जो मुसलमान भाई बहन अगर देख रहे हैं तो आप खुद फैसला कर लीजिए कि इस्लाम आपके अंदर क्या डाल रहा है। अच्छा, एक इनके ऊपर अभी होमवर्क पेंडिंग है, एक मिनट।
सुनो सुनो सुनो, मुझे एक बात बताओ, मुझे एक बात बताओ कि ऐसा कौन सा मजहब है जो आपको ये इजाजत दे रहा है कि सब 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 चीजों को ये करो।
हाँ, क्या करो, क्या करो?
जैसा आप किसको फॉलो करते हो?
मैं किसी को नहीं फॉलो करता, मैं तो देश के कानून को फॉलो करता हूं।
अच्छा, वो कब बना है?
कब बना है? जब भी बना है हम उसको फॉलो करते हैं।
अगर आप 1947 के पहले पैदा होते हैं तो किसको फॉलो करते हैं?
तब जो कानून चलता था उसको फॉलो करते थे।
क्या भाई, आपको सलाम।
जनाब इतनी नहीं तो आप
<laughs>
इस आदमी की बेशर्मी वाली हंसी देख करके आपको गुस्सा नहीं आ रहा है?
क्या, अच्छा एक मिनट, आप क्या करते थे
हाँ, अरे भाई Quran शरीफ
1947 के पहले? मेरी बात सुनो, 1947 के पहले अगर आप होते, सुनो मेरी बात, 1947 के पहले अगर आप होते तो क्या करते?
हम जब, हाँ, हम Quran को ही फॉलो करते
तो आज Quran को फॉलो करोगे फिर?
सब, और हमेशा करेंगे।
अच्छा, जो चीज इस्लाम के खिलाफ है, जैसे मिसाल के तौर पे मैं तुमको एक गाइस अभी अपनी बात से पलटना नहीं, यानी इनके लिए देश का कानून मैटर नहीं करता, Quran और हदीस मैटर करता है, इस्लाम मैटर करता है।
हम्म। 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 मैंने ऐसा नहीं कहा, देखो बात को ये बात घुमाओ मत, मैंने ऐसा नहीं कहा कि मैं देश के कानून को फॉलो नहीं कर रहा हूँ।
अच्छा मैं तुमको ऐसा, चलो मैं बताता हूँ कि कैसे फॉलो नहीं होगा।
हाँ,
मैं बताता हूँ कि एक चीज की इजाजत जो आपका इस्लाम देता है, ठीक है, अगर वो देश के खिलाफ है, देश के कानून के खिलाफ है,
बताओ बताओ। हाँ। हम्म। हम्म।
एक चीज की इजाजत मैं दूंगा आपको, मुझे पहले इसका जवाब दो।
जैसे।
एक चीज की इजाजत जो आपका इस्लाम देता है लेकिन वो देश के कानून के खिलाफ है, आप किसकी मानोगे, इस्लाम की मानोगे या देश के कानून की मानोगे?
हम्म। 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 इजाजत मतलब क्या बोल रहे हो आप? पहले वो बोले ये करो।
अभी आप घबरा रहे हैं, अभी यहाँ पे आप बोलो ना कि मैं इस्लाम को मानूंगा।
हाँ, साहिल भाई, मैं अगर घबरा रहा होता ना आपसे वीडियो कॉल पे नहीं आता मैं।
अच्छा इमाम शेख भाई, चलो मैं ऐसे इस अंदाज से आपके सामने क्वेश्चन रखता हूँ,
डायरेक्टली घुमा के बात मत करो मुझसे, डायरेक्ट बात करो, मैं आपसे डायरेक्ट बात करूंगा।
डायरेक्ट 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 बात करता हूँ। मैं आपसे कह रहा हूँ कि इस्लाम के नजदीक एक अमल जो है सही है और देश के कानून के नजदीक वो अमल गलत है, ठीक है?
हम्म।
तो आप
जैसा आप गोश्त की बात, अभी इंडिया में गोश्त बैन हुआ है, उसकी बात कर लो, डायरेक्टली बोलो।
वो नहीं, मैं वो अभी एग्जांपल मैं दूसरा देने और खतरनाक देने वाला था, लेकिन तुमने चलो ये भी ले लिया, कोई मसला नहीं।
नहीं, खतरनाक वाला सुनना है मुझे, वो बताओ।
मैं लेकिन आप किसको मानोगे पहले ये तो बताओ, देश के कानून को सही मानोगे या इस्लाम की बात को सही मानोगे?
आपको बताओ तो सही, क्या बात, कौन सा, क्या एग्जांपल तो दो।
अरे दे देता मेरे भाई, अब आपने कहा ना 1947 के पहले मैं इस्लाम को मानता था, तो आज किसको मानोगे?
अरे के हिसाब से बात करूंगा तो कोई कुछ चलेगा।
हाँ,
आप Religion के हिसाब से बात नहीं करूंगा, मेरा भी तो कुछ सुनना पड़ेगा आपको। आप पहले ये तो बताओ क्या है।
तो अच्छा चलो मैं आपको दे देता हूँ। मिसाल के तौर पे आपके इस्लाम के नजदीक आप एक छोटी सी 6 साल की बच्ची के साथ आप शादी कर सकते हो, ठीक है?
हाँ, अच्छा, हाँ।
हाँ, देश के कानून के नजदीक ये एक घिनौना अपराध है,
अच्छा।
ठीक है?
हम्म।
हाँ, अब बताइए कि इस्लाम इस्लाम के हिसाब से आप फॉलो करोगे, क्योंकि इस्लाम तो इजाजत देता है, जो अल्लाह का जो कानून है उसको तो कोई गलत नहीं कह सकता।
हम्म। अच्छा। हम्म।
तो अभी आपके नजदीक 6 साल की बच्ची से शादी करना सही है या वो कानून जो इसको अपराध कहता है वो सही है?
हम्म। हम्म। अच्छा, मुझे ये बताओ, ये जो 6 साल के बच्ची से शादी की थी माँ आयशा।
जी। अरे पहले जवाब तो दो, पहले जवाब तो दो।
अरे भैया, मैं आपसे बात नहीं करूंगा, मैं आपको पहले बोल रहा हूँ, अगर अगर आपको भी मुझसे बात करनी है तो मेरे भी सवाल के जवाब देना पड़ेंगे।
मैंने अभी दूंगा मैं, दूंगा मैं।
नहीं।
कहा आपने सवाल किया, मैंने दिया ना जवाब।
हाँ, ये भी है जो आपने। अच्छा ठीक है, चलो मैं आपको जवाब देता हूँ। मुझे अभी जो 1400 साल पहले अल्लाह के नबी ने सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने माँ आयशा से शादी की थी 6 साल की उम्र में, और विदाई 9 साल की उम्र में हुई थी, राइट?
हाँ। हम्म। ठीक है।
तो वो कुरैशी कबीला था, क्या था?
ठीक है, उससे उससे क्या?
कुरैशी कबीला मतलब क्या है? वहाँ का एटमॉस्फेयर क्या है?
ठीक है, उससे क्या?
ठीक नहीं है, पहले सुन लो बात को, मैं बोलता हूँ आपको। हाँ, एक एक से चीज बता रहा हूँ आपको। वो है रेगिस्तान का इलाका इलाका था, ठीक है। और कुरैशी जो था, कुरैशी जो थे वो जो तो जिस्मानी एतबार से फिजिकली बहुत ज्यादा ताकतवर थे।
ओके, ठीक है।
वहाँ की बच्चियां वहाँ की बच्चियां बहुत जल्दी जो तो जवान हो जाया करती थी।
ओके, ठीक है। ठीक है, जवान मतलब क्या, मेंस्ट्रुएशन मेंस्ट्रुएशन आ जाता था ना?
हाँ, 9 साल। हाँ। हाँ।
मेंस्ट्रुएशन आ जाता था ना?
हाँ, सुनो सुनो, उस टाइम में जो है तो ये आम रिवाज था।
हम्म।
जो चलो रिवाज का, अगर रिवाज की बात की जाए तो उस टाइम में अल्लाह के नबी के आने से पहले बच्चा अगर पैदा हो जाती थी लोग उसको गाड़ देते थे। अल्लाह के नबी ने वो आके बंद करवाया।
इसका इसका हवाला दो, हवाला दो, हवाला दो, हवाला।
था। अरे भैया, मैं आपको क्या करता हूँ, मैं आपको एक मुफ्ती साहब के साथ बिठाता हूँ, ठीक है?
तो लेके, अरे भाई लेके लेके आओ ना मुफ्ती साहब को।
आप जो है ना उनसे मानो मेरी बात। अरे मैं अरे भैया मेरी बात सुन लो, मेरे से
अरे इमाम साहब, लेके आओ ना मुफ्ती साहब को, कभी ला रहे, चलो यही फिक्स कर देते हैं।
जवाब देने देंगे क्या? मुझे जवाब देने देंगे?
हाँ दीजिए ना।
आप सवाल पूछा ना, अभी जवाब तो सुन लो।
हाँ, तो मैं अगर हवाला तलब करूँ तो वो तो देना पड़ेगा ना भाई, अगर मैं कुछ क्लेम करूं।
हाँ, ऐसे तो एक काम करो आप, एक ऐसा मैं प्रॉपरली बिठवाता हूँ, आप आ जाओ औरंगाबाद।
हाँ।
औरंगाबाद से हूँ मैं।
औरंगाबाद, औरंगाबाद क्यों, यहाँ पे यूट्यूब पे लेके आइए ना, क्या मसला है, जैसा आप बात कर रहे हो।
भाई, तो सुनो, आप कोई इतने इम्पोर्टेंट नहीं हो कि आपको जो है तो यूट्यूब पे मुफ्ती साहब को आपके लिए लाया जाए, ठीक है?
ये लोग तो हम लोगों को इंसान ही नहीं समझते, इतनी नफरत भरी इनके दिल और दिमाग में।
आपके मुफ्ती साहब को कौन कितने जन सुनते हैं भाई, कितने जन जानते हैं?
आए समझ में? मैं आ सकता हूँ, मैं आ सकता हूँ। अब इतने टाइम इतना इतना आपके लिए खाली वक्त नहीं है मुफ्ती साहब के पास में कि आपके लिए आए हो। ठीक।
आपको मालूम है कि हमारी स्ट्रीम देख देख के कई, सुनो
हाँ, बोलिए बोलिए। अच्छा बोलो फिर मेरी बात आप मुझे जवाब नहीं देने दिया पहली बात।
मेरे भाई, तो मैं ये कह रहा हूं कि हवाला आपको देना पड़ेगा ना, उसको हटा दो फिर आगे की बात करो।
मैं एक आम मुसलमान हूँ, हवाला चाहिए तो मुफ्ती साहब के पास जाना पड़ेगा।
तो लेके आओ ना, या तो मुफ्ती को लेके आओ या तो हवाला लेके आओ।
अच्छा डॉक्टर, पेट दुखा पेट दुखा तो कहाँ जाते हो?
हाँ,
पेट में दर्द हुआ तो कहाँ जाते हो?
पेट दुख, दो ऑप्शन है, पेट दुखा तो दो ऑप्शन है, या तो आप डॉक्टर के पास जा भी सकते हो या डॉक्टर को बुला भी सकते हो।
हाँ। हाँ। अच्छा।
हम्म।
अच्छा, ऐसा डॉक्टर है तो बहुत बड़ा है, बिजी है, तो क्या करेंगे?
नहीं, मेरे पास पैसा है तो मैं पैसे दे के बुलाऊंगा।
नहीं आना चाहता डॉक्टर फिर?
मेरी अगर उतनी, मेरी उतनी इंपॉर्टेंस है, मेरी उतनी इंपॉर्टेंस है कि मैं उसको बुला सकता हूं तो वो आएगा।
पैसों से पैसों से हर किसी चीज अगर पैसों पैसों से जन्नत खरीदी जाती फिर पैसों से अगर
वो नहीं आएगा, वो नहीं आएगा तो किसी, सुनो मेरे भाई, खरीद खरीद सकते जन्नत, खरीद सकते, पैसा है तो तुम बाकायदा बार खोलो।
<chuckles> अच्छा। तो कारून को बोल देना था कि वो जन्नत खरीद।
सुनो सुनो सुनो, अरे मेरे भाई सुनो, मेरी बात सुनो। आप अगर आपके पास पैसा है तो बाकायदा आप जन्नत का मॉडल इधर बना सकते हो।
हाँ। हाँ। हाँ, तो फिर जो जिसने बनाया था वो अच्छा क्या?
आपने यार सुन तो लो, सुन तो लो।
हाँ। नहीं ना, आपने आपने भी तो मेरे सवाल का जवाब देने नहीं दिया, तो फिर मेरा भी काम बनता है ना आपको
अरे तो मैं रुक जाओ थोड़ा, नहीं आप अपने सवाल का जवाब दो पहले, मेरी ये बात, आपकी ये बात का मैं जवाब तो दे दूं कि आप दुनिया में जन्नत से बेहतर जन्नत बना सकते हो।
हाँ।
कैसे, मैं बता रहा हूँ। आप जन्नत, आप दुनिया में बाकायदा अगर आपके पास पैसा है तो आप दूध की नदियां उसमें बना सकते हो, और उसके बाद तो वो शराब की नदियां बना सकते हो।
अच्छा हाँ। हम्म।
और जो आपकी 135 फीट की हूर है, उसके बदले मैं अच्छी अच्छी खूबसूरत यानी दुनिया की जो हूरें हैं उसको पैसा देके मैं यहाँ रख सकता हूँ, या ये ऐसा मॉडल बनाया जा सकता है।
हम्म। हम्म। अच्छा।
तो आपका जन्नत की, अच्छा मेरे को एक बात बताओ, 135 135 हूर, एक मिनट, 100,
उड़ते उड़ते परिंदे को मार के जिंदा कर सकते हो? उड़ते परिंदे को मार के जिंदा कर सकते हो?
किसको किसको?
उड़ते परिंदे को मार के जिंदा कर सकते हो?
अरे उड़ते हुए परिंदे को मार के जिंदा क्यों करना है? हमारे पास जो परिंदे मौजूद है उसी को नहीं मैं खाऊं? हद है यार।
अच्छा चलो, खा के जिंदा कर लोगे? खा के जिंदा कर लोगे?
हाँ नहीं, मेरे पास दूसरी प्रोडक्शन, अरे भाई दूसरा प्रोडक्शन हो जाएगा, दूसरा प्रोडक्शन हो जाएगा, दूसरा प्रोडक्शन हो जाएगा, आपकी जन्नत से लाख दर्जे अच्छी जन्नत बन सकती है इधर।
खा के जिंदा। नहीं नहीं, खा के फिर उसी को जिंदा करना। खा के फिर से उसी को।
मेरे को एक बात बताओ, 135, एक मिनट एक मिनट, 100 135 फीट की हूर का तुम क्या करोगे?
कितने साल, कितने साल? अच्छा, और अच्छा।
पूरा घुस के निकलोगे?
हाँ।
135 फीट की हूर का कि तुम क्या करोगे?
अच्छा। अच्छा, जवाब सुन लो, अभी जवाब सुन लो। ठीक है।
हाँ सुनाओ।
अभी पंजाब गए हो? पंजाब जाने छोड़ो, पठान लोगों को।
हाँ पंजाब नहीं गया हूँ। हाँ 135 फीट की होते हैं क्या?
पठान पठान नहीं, मैं पूछ रहा हूँ आपसे, सवाल का जवाब दो, ऐसा बीच में टोको मत।
<chuckles> नहीं गया बोल रहा हूँ ना।
पठान नहीं नहीं, ऐसा हंसने से आप हंस रहे हो तो मैं भी हंस सकता हूँ, है ना? आपके पास जवाब नहीं।
हंसो, मैं क्या मना कर रहा हूँ।
आपके पास जवाब नहीं पता है, मेरे सवाल का जवाब दो।
अरे आप कॉमेडी करते हो
आपको पैसा कमाना है, अल्लाह ने रोजी जो है।
तो हंसी आते हैं भाई। क्या पूछ रहे हो, सवाल क्या कर रहे हो? पठान का क्या पूछ रहे हो, पठान का?
आपके पास जवाब नहीं बचा है, मेरी बात सुनो पहले, सवाल सुन लो मेरी बात, आप बोलने दे रहे हो।
हाँ सुनाओ सुनाओ।
हाँ, पठानों को देखा है आपने?
हाँ सुनाओ।
पठानों को देखा है?
हाँ देखा हूँ।
कैसे होते हैं?
हाँ देखा हूँ। कैसे होते हैं?
कैसे होते हैं?
इंसान ही दिखते हैं।
मतलब कैसे, आपके जैसे एवरेज होते हैं क्या?
नहीं, ऑलमोस्ट ऐसी 6 6.5 फीट के होंगे या 5.5 फीट के होंगे, ज्यादा नहीं होते।
और उनकी औरतें भी वैसी होती है, ठीक है। तो जन्नत में जब इंसान जाएगा तो जन्नती की भी हाइट, उसी हाइट और औकात वैसा होगा, ठीक है।
हाँ।
तो उसके लिए भी उतनी
मतलब आप पहाड़ की तरह 135 फीट के आप भी होंगे।
बोलो।
आप पहाड़, आप है ना, आप भी पहाड़ की तरह 135 फीट के होंगे और वो आपकी जो हूर रहेगी वो भी 135 फीट की हो जाएगी।
अच्छा, तो हम्म हम्म
इसमें क्या लॉजिक है?
हाँ, अच्छा, लॉजिक
आप जो साइज के वो साइज की हूर नहीं दे सकता था अल्लाह?
लॉजिक छोड़ दो अभी। अरे हंसना छोड़ दो भाई, पहले सुन लो यार, आप जवाब।
कितनी हंसी आ रही है आपको हूर का नाम सुन के, शर्मा रहे हैं आप तो, ब्लश कर रहे हैं।
अरे लेकिन
अरे भाई, मैं, अरे मेरे बहन मोहतरमा, पहले साहिल को जो है ना, पहले सवाल उनको बोलो जवाब सुन ले, सुन नहीं रहे हो
सुना ना, मैं 135 फीट की क्यों अल्लाह को एक मिनट
आप। अगर भाई मेरे से अगर रोज बात करें ना, आपकी दुकान बंद हो जाएगी।
चलेगा, मैं तो चाहता हूं आप रोज आओ, कोई मुश्किल नहीं। मुझे ये बताओ कि ये अल्लाह तुमको और तुम्हारे, सुनो ना भाई, अरे इमाम शेख साहब सुनो तो सही।
रोज आऊंगा। हाँ बोलो, बोलिए बोलिए।
मैं कह रहा हूं कि आपके अल्लाह को आपको और हूर को 135 फुट इतना लंबा क्यों बनाना है? आप जो साइज के वही साइज की हूर नहीं दे सकता था? पहाड़ की तरह बन के घूमोगे ऐसा, ये देखो ऐसा घूमोगे।
जवाब दूं? मैं जवाब दूं क्या? भाई मैं जवाब दूं क्या? अच्छा उठ के मत जाओ भाई, इधर आ जाओ। अरे इधर आ जाओ।
मैं देख रहा था 135 फीट का जो तुम बनोगे तो चलोगे कैसा, उसमें दौड़ोगे कैसा?
आप सुन ही नहीं रहे हो, जवाब देने नहीं दे रहे हो, जवाब सुन लो ना।
अच्छा बोलो बोलो, हाँ बोलो।
क्या क्या बोलो, मैं जवाब दूं आपको?
हाँ बोलो ना, बोलो।
अच्छा, आपने कभी ऐसा केव्स वगैरह जो जो पुराने जमाने के केव्स थे उस पे कभी विजिट दिया है? फिरौन की हाइट कितनी थी?
हाँ दिया। कितनी थी?
फिरौन की हाइट कितनी थी?
कितनी थी?
कितनी थी बताओ?
अरे मुझे नहीं मालूम, आप बताओ कितनी थी?
आपके जैसे एवरेज पर्सन से कहीं ज्यादा थी, ठीक है।
कितनी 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 कितनी?
तो वो, हाँ, अभी आपके पास गूगल इंटरनेट पे जो आप दुकान आपकी चला रहे हो, वो इंटरनेट को यूज करो।
हाँ मतलब आपको नहीं मालूम है कितनी थी, खाली ऐसी बोल दी है।
हाँ, अरे भाई, मेरी बात, अरे यार पहले जवाब सुन लो यार।
तो
सब हवा में बात
आपसे,
जवाब ही तो मांग रहा है।
करोगे तो कैसे, हवा में बात करोगे तो कैसे माना जाएगा?
अरे गूगल कर लो भाई, मैंने आपको रोका नहीं, गूगल करो, मैं आपको हर एक चीज का जवाब।
गूगल में में जो जो लिखा है सब मानोगे?
क्यों मानेंगे यार? आप जाके मिस्र में देख लो फिर जाकर, अगर आपको झूठ लग रहा है तो।
तो गूगल करो। अरे लेकिन जब तुम दावा कर रहे हो तो दलील तुमको देना है क्या मुझे देना है? हंस दिए जनाब, अभी तो आप बोल रहे थे हंसना नहीं है।
हाँ। ये सुनो, हर एक जो ना वो तबके के हिसाब से, एरिया के हिसाब से, माहौल के हिसाब से वहाँ के लोगों की जो तो हाइट, फिजिकल ये रहता है, तो जन्नत का वो मामला रहेगा, समझे?
हाँ, अच्छा, मतलब जन्नत में ऐसा 6-7
अच्छा, जन्नत में टेम्परेचर के लिहाज से हाइट हाइट बढ़ जाएगी, टेम्परेचर का मामला है शायद ना।
है ना? हाँ, 6-7 फीट में काम नहीं चलेगा उधर।
अच्छा, आप पंजाब में ना, तो मेरी बात सुन लो, पंजाब में गए हो?
अरे सब जगह का मालूम है, बताओ, कोई भी 15-20 फीट का नहीं होता है। तुम 135 फीट की बात कर रहे हो, कुछ तो मैच करने से पहले कुछ तो दिमाग लगाओ भाई।
अरे भैया मेरे,
अब तक आप सबने देखा है इस मुफ्ती ने किसी भी सवाल का ठीक ठीक जवाब नहीं दिया। आगे देखते हैं ये क्या करता है।
थोड़ा अपनी दाढ़ी का तो ख्याल रखो कि आप यानी इंटेलिजेंट होना चाहिए था आपको।
अच्छा अच्छा, मेरे दाढ़ी से क्या क्या दिक्कत हो गई आपको?
इंटेलिजेंट होना चाहिए था आपको। आप इंटेलिजेंट, आप इंटेलिजेंट।
अच्छा, आप सुन ही नहीं रहे हो ना भाई, आप सुन, अरे आप जवाब ही नहीं सुन रहे हो, वो मोहतरमा भी बीच बीच में बोल रहे हो, आप नहीं सुन रहे हो।
135 फीट क्यों होना है?
अच्छा, आप
आप पठान, सुनो मेरी बात मेरे भाई, देखो सुनो मेरी बात सुनो।
हाँ, बोलो बोलो।
आप पठान की बात कर रहे हो, आप अमेरिकन की बात कर रहे हो, आप पंजाबियों की बात कर रहे हो, तो हाइट कितनी होती है मैक्सिमम?
हाँ। हम्म।
आपको 6.25 फीट, 6.5 फीट या 7 फीट ज्यादा से ज्यादा, वो भी खली की हाइट 7'2 है। आम पंजाबी जो है वो यार सुनो मेरी बात, आम पंजाबी जो है वो ऐसा नहीं है कि सब 7-7 8-8 फीट के होते हैं।
क्यों है? हाँ।
दूसरी बात, आप 7 फीट और 6 फीट को कंपेयर कर रहे हो, 135 फीट किसको बोलते हैं 135?
हम्म। हम्म।
इमेजिन करो जैसा जरा, वो भी 135 फीट।
हाँ,
सुनो सुनो मेरी, अभी मेरे को पहले पूरा बोलने दो। वो भी 135 फीट की जो आपकी हूर होगी वो 70-70 कपड़े पहन के रहेगी और उसके हड्डियों के गूदे तक आपको नजर आएंगे।
हाँ, बोल लो। हाँ। हाँ, सही है, बिल्कुल सही है।
तो ऐसी हूर चाहिए आपको?
अरे भाई, अल्लाह देंगे, जब अल्लाह मेहरबान तो फिर तुमने उसे कौन। हाँ।
ये मेहरबानी है कि एक औरत जो है 70 कपड़े पहने और उसकी हड्डी दिखे मुझे और उसके अंदर का गूदा दिखे, ये मेहरबानी है अल्लाह की।
हाँ। अरे बेशक वो अल्लाह की कुदरत है, वो तुम जैसे नहीं समझ सकते।
मतलब आपको ऐसी हूर चाहिए जिसके अंदर की हड्डियां दिखे।
अच्छा, मुझे बात बोलो, चलो चलो औरों की बात आप मत करो, आपको नहीं मिलने वाली है, बात सुन लो।
नहीं नहीं, एक मिनट एक मिनट, अरे एक मिनट, अरे हजरत, हजरत एक मिनट एक मिनट एक मिनट
<laughs> अरे आप नहीं होगा भाई, आपकी मैं मुझसे ज्यादा देर बात बात कर लिए तो बात सुन लो, आप सवाल सुन जवाब।
एक मिनट एक मिनट, सुन, अरे मेरे भाई सुनता हूँ, मुझे ये बताओ कि आपको जो जिसकी हड्डियां दिखे ऐसी ऐसी हूर चाहिए?
हाँ, कितना पैसा कमाते हो? अरे ये चला के कितना पैसा मिल रहा है?
<chuckles> अब इसमें यूट्यूब का पैसे की कहाँ से बात आ गई? हूर का बताओ ना, तुमको हड्डी दिखने वाली हूर चाहिए?
सुनो, मैं आपको इसलिए बोल रहा हूँ, सुनो सुनो, अल्लाह ने तुमको ईमान दिया था, बात सुन लो पहले पूरी, उसके बाद में मुझे बोलने दो।
हड्डी। हाँ, ठीक है, ओके, सुनता हूँ।
आप तो हंसने से नहीं होगा काम, बात सुन लो। अल्लाह ने आपको ईमान दिया था, अभी भी टाइम है, वक्त है ना। अब अल्लाह ने रोजी रोटी मुकद्दर में लिखी है, जितनी मिलनी उतनी मिलेगी, उससे ज्यादा नहीं मिलेगी, कम भी नहीं मिलेगी, ठीक है।
हाँ, ओके, ओके,
तो ये रोजी रोटी के लिए अगर आपने ये किया है तो बहुत गलत है, वापस आ जाओ, ठीक है, मत करो इतने।
हाँ,
अल्लाह ने अभी वक्त दिया है, तौबा कर लो, अल्लाह बड़ा माफ करने वाला है ना।
ओके।
आपको भी मालूम है अंदर कर रहा हूँ।
मैं बताता हूँ, मैं समझ गया। मैं बोल रहा हूँ कि मेरा यानी जन्नत जो मेरे को दे रहा है ना, वो मेरे को पसंद ही नहीं है। मुझे ऐसी ऐसी पार्टनर नहीं चाहिए जिसकी हड्डियां दिखती हो और उसके अंदर के गूदे। ये यार हंस दिए तुमको ऐसी लड़की चाहिए जिसके अंदर की हड्डियां दिखे और गूदे दिखे और 70 कपड़े पहने रहे। सच्ची बताना, हक ईमान से बताना।
अरे भाई ऐसा है। अच्छा मुझे एक बात बोलो, अच्छा चलो ये जो है ना डिस्ट्रैक्ट करने की चीजें छोड़ दो, मुझे ये बताओ कि आप ईमान से कैसा फिर गए?
क्यों डिस्टर्ब?
सुनो सुनो, मतलब है ना फंडामेंटल था।
क्यों ये सब पागलपंती? मैं उसका जवाब दे रहा हूँ।
सुनो सुनो, फंडामेंटल पे आओ,
हाँ, जवाब दे रहा हूँ। हाँ, फंडामेंटल पे ही आ रहा हूँ कि ये,
फंडामेंटल पे आओ, जवाब आप ईमान से क्यों हटे, मुझे ये बताओ।
हाँ, तो ये वजह थी कि ये ऐसी ऐसी गधे घोड़ों वाली कहानी से भी बदतर कहानियां और लालचें दी गई है कि 130 फीट की हूर मिलेगी और उसके अंदर की हड्डियां दिखेगी, 70 कपड़े पहने रहेगी, अंदर के गूदे दिखेंगे।
ये रीजन था।
हाँ, बहुत बड़ा रीजन है ये भी। तुमको ये 135 फीट की हूर हड्डी दिखने वाली चाहिए क्या? पसंद आएगी तुमको?
बिल्कुल आएगी भाई, बिल्कुल आएगी,
बड़े खतरनाक बंदे हो भाई, बड़े डरावने बंदे हो।
बिल्कुल आएगी भाई।
ये दिल से बोल रहे हो?
इस टाइम में ऐसा है अभी तो सुनो सुनो सुनो,
साहिल, मुझे लगता है कि मोमिन कपड़ों के अंदर भी स्कैन कर लेते हैं, तो इस वजह से हूर का स्कैन कर लेंगे।
ये दिल से बोल रहे हो कि तुमको?
क्या क्या नहीं मोहतरमा ने क्या बोले, एक मिनट, साहिल भाई एक मिनट, उन्होंने क्या बोले मुझे सुनने तो, मैंने सुना नहीं, बोलो।
मैंने कहा बाद मोमिन ऐसे होते हैं कि बुरखे में भी लड़की जा रही है तो पूरा स्कैन कर लेते हैं, तो हूर का भी कर लेंगे 70 कपड़ों में भी।
इन लोग के दिमाग में सिर्फ तलवार और सलवार का फितूर घूमता रहता है।
तो क्या स्कैनर होता है?
नहीं, वहां स्कैन करने की जरूरत नहीं है ना, वहां तो ऑलरेडी दिखेगा वो, वहां तो ऑलरेडी। भाई इमाम साहब, इमाम शेख साहब, आप ये वाकई में बोल रहे हैं या इस्लाम का दिफा करने के लिए बोल रहे हैं?
अच्छा स्कैनर। हाँ।
आपकी चॉइस ऐसी है कि आपको वो पूरा स्केलेटन दिखे वैसी वाली लड़की चाहिए?
अरे भाई ऐसा है सुनो, अगर कोई भी अच्छा मेरी मेरी बात सुन लो, अगर आप मुझे जवाब देने देंगे, अगर कोई भी चीज को अगर अपोज करना चाहो ना तो उसमें आप खामियां निकालोगे, सही है?
हाँ। नहीं, ऐश्वर्या राय में मैं कोई खामियां नहीं निकालूंगा।
सही है ना? अच्छा वो मतलब ये नहीं करती है, टॉयलेट नहीं जाती है
आप निकाल सकते हो? ऐश्वर्या टॉयलेट जाती है उससे कोई प्रॉब्लम नहीं है मुझे, आके नहाती भी तो है।
वो टॉयलेट जाती है नहीं करती है?
हाँ,
नबी भी जाते थे उनकी
ऐश्वर्या राय टॉयलेट करती है नहीं करती है?
करती है, आके नहाती भी है ना, उसमें क्या हो गया है?
उम्महातुल मोमिनीन भी जाती थी।
वो तो हर कोई करता है, आपके घर में भी करते हैं, मेरे घर में भी करते हैं।
हाँ, तो उसमें खामी है या नहीं है?
ना, नहीं कोई खामी नहीं है।
उसमें खामी है या नहीं?
नहीं, कोई खामी नहीं है।
हाँ? अच्छा, उसको नींद आती नहीं है?
आती है।
उसको नींद आती नहीं आती है?
आती है तो अच्छी बात है नींद आना।
हाँ, तो फिर ये खामी है।
तो आप क्या चाहते हैं? आप क्या चाह रहे हैं? नींद नहीं आना चाहिए?
हाँ, जन्नत में ये कोई चीजें नहीं होगी, आपको ना भूख लगेगी, ना आपको नींद आएगी, ठीक है?
हाँ। तो क्या करोगे? नींद नहीं आके क्या करोगे?
हाँ?
नींद नहीं आके क्या करोगे?
अरे जिस अल्लाह ने तुम सुनो सुनो, जिस अल्लाह ने तुम्हारे 70 साल,
ये स्केलेटन वाली हूर के साथ, स्केलेटन वाली हूर के साथ 70-70 हजार साल तक आप, अरे
साहिल, मैं मासूमाना सवाल पूछ सकता हूँ उससे?
भाई,
रुक ना इमाम, यानी आप कह रहे हैं कि नींद नहीं आती है, नींद नहीं आना चाहिए, तो आप ये 70-70 साल जो है वो बिना सोए आप टपाटप करते रहोगे ऐसी स्केलेटन वाली हूर के साथ?
अब भैया अब अगर आपकी बीवी के साथ में आप अगर टपाटप बोलेंगे, आपके वालिद साहब ने अगर ये करे होंगे तो वही करेंगे।
तो मेरी बीवी के साथ अगर मैं टपाटप भी करूंगा तो वो मतलब हिसाब से करूंगा ना।
हाँ, तो ऐसे बोलोगे पब्लिक अपने रिश्तेदारों में जाके पब्लिक में ये बोलोगे मैंने आज बीवी के साथ टपाटप किया है, ये बोलो।
70 सुनो मेरी बात सुनो। मेरी लेकिन ये बात सुनो मेरी बात, ये बात तो आपके अल्लाह ने कही है ना, ये बात तो आपके अल्लाह ने कही है ना, ये पब्लिक रखी है बात, मेरी बीवी की बात पब्लिक नहीं है।
<laughs> अरे भैया मेरी बात टपाटप बोले, ये वर्ड इस्तेमाल किया, ये वर्ड इस्तेमाल किया
या मेरी बात सुनो, क्या मुबाशरत करेंगे?
आपके वालिद वालदा ने सोबत के साथ, सुनो सुनो, वालिद वालदा ने सोबत की, टपाटप बोले, टपाटप बोले।
सोहबत, सोहबत, सोहबत को इंग्लिश में क्या बोलोगे? सेक्स बोलू? सेक्स बोलू? सेक्स, सेक्स बोलू?
हाँ, सोबत बोलो, अच्छा देखो देखो हर चीज के लिए अच्छा बुरा वर्ड है ना, अच्छा बुरा वर्ड है ही नहीं।
सेक्स, तो सेक्स वर्ड सही है गलत है?
देखो वालिद साहब को वालिद भी बोलते हैं, बाप भी बोलते हैं, तो आप क्या करते हो घर पे जाके क्या बोलते हैं, बाप बोलते हो बाप को
अच्छा तो हाँ बोल सकते हैं, बाप है मेरे, उसमें क्या है? ये मेरे बाप है, इसमें क्या प्रॉब्लम है?
बोल सकते हैं। अरे क्या बोलते हो वालिद साहब, मतलब कैसे बात करते हो, तो आप इधर आ ऐसा बोलते हो?
कोई प्रॉब्लम नहीं। हाँ नहीं, इधर आ करके कब बोला मैंने? इधर आ करके कब बोला?
<laughs> तो क्यों नहीं बोलते हो? बोल सकते हो ना, क्यों नहीं बोलते हो?
साहिल,
हाँ इज्जत एहतराम से नहीं बोलते हैं।
साहिल,
तो टपाटप में तुम्हारी इज्जत कहाँ से गिर गई?
हाँ, इज्जत एहतराम से बात,
और टपाटप
टपा
एहतराम वाला बात ये नहीं है।
भी कैसे करेंगे ये देखो हदीस में।
क्या है, टपाटप है?
हाँ, जामिया तिर्मिज़ी की हदीस है, ये हदीस सही है 2536 के हज़रत अनस जो है वो रिवायत करते हैं कि अल्लाह के नबी ने फरमाया कि ईमान वाले को जन्नत में फलां फलां मर्द जितनी ताकत दी जाएगी सोहबत करने की। तो उसमें उन्होंने पूछा अल्लाह के नबी क्या हमें वाकई में इतनी ताकत दी जाएगी? तो आपने कहा हाँ, जन्नत में हर मर्द को 100 आदमियों जितनी ताकत दी जाएगी, यानी सोहबत करने के लिए।
इसीलिए तो बोल रहे वो कि सोना
हदीस को
हाँ,
नींद नहीं आना चाहिए।
हाँ, तो अभी लफ्ज अच्छा इस्तेमाल करोगे तो जवाब भी अच्छा मिलेगा, सही है। तो अच्छा इस्तेमाल देखो, अच्छे से बात करो, अच्छे
हाँ, सेक्स बोल रहा हूँ मैं। यानी 70,000 साल या
देखो
जवाब देखो, अच्छे से बात
70 साल।
100 मर्दों जितना जिगी जिगिया है।
करो। वरना भाई बोलने में मैं भी बहुत एक्सपर्ट हूँ, ठीक है।
यार एक अच्छा है ये <chuckles> तो
बात बात अच्छे से, अल्फाज जो है ना, अल्फाज अच्छे से इस्तेमाल करो, ठीक है।
यानी आपको 70, सुनो ना, आपको 70-70 साल या 70,000 साल जो भी लिखा है, आपको वहां पे हूरों के साथ 135 फीट वाली, 70 कपड़ा पहनने वाली, उसका गूदा दिखने वाला, उसकी हड्डियां दिखने वाली हूरों के साथ आपको बिना सोए आपको सेक्स करना है।
अरे भाई मेरे, मुझे पहले आपने सवाल का जवाब नहीं दिया। देखो ये चीजें आप जो कर रहे हो ना पब्लिक को, सुनो, ये आप किसी का नुकसान नहीं कर रहे हो, खुद का कर रहे हो।
अब अच्छे से पूछा मैंने, अभी अच्छे से पूछा मैंने।
अरे भाई मेरे, पहले मुझे जवाब दो। सुनो सुनो, देखो वहाँ पे अल्लाह ने हर एक का निजाम बनाया है ना दुनिया में, आपको पैदा किया, आप
हाँ।
साहिल मेराज रब्बानी की वीडियो दिखाएं नहीं हूरों पर।
कुछ घंटा सोते हो, कुछ सुन लो सुन लो, पहले बात सुन लो यार, जवाब आप बीच में बोल ले रहे हो दोनों भी,
नहीं जाने दो। नहीं नहीं, बोलो बोलो, जवाब दो, जवाब दो।
है ना। सवाल अच्छा, सुनो सुनो, आपका मुझे एक दिन का रूटीन बता दो।
नहीं, क्यों बताऊं लेकिन, क्यों बताऊं,
हेलो। हाँ नहीं नहीं, रूटीन बताओ ना भाई, आप सवाल कर रहे हो तो मेरा भी काम बनता है सवाल।
क्यों बताऊं? नहीं, वो चीज जो पब्लिक है वो आप पूछ सकते हो, मेरी प्राइवेट लाइफ थोड़ी ना पूछ सकते हो।
हाँ। अरे
इनके पास कहने को कुछ भी नहीं बचता तो ये पर्सनल अटैक पर उतर आते हैं।
रूटीन मतलब वो नहीं पूछ रहा हूँ भाई, आप क्या क्या कमरे में क्या कर रहे हो वो नहीं पूछ रहा हूँ। आप कितने घंटे जब आप
कमरे की बात नहीं कर रहा हूँ, मेरी जो प्राइवेट लाइफ है वो नहीं पूछ सकते हो।
मेरी बात सुन लो, मैं काम काम जवाब पूछ रहा हूँ, आप सुन लो ना भाई,
जो मेरी पब्लिक लाइफ है, मेरी स्ट्रीम है, उसके बारे में आप पूछ सकते हो। ये जो हम बातें बता रहे हैं ये पब्लिक है ना, ये तो अल्लाह ने पूरा पब्लिक करके रखा है, रसूलुल्लाह ने भी।
सुन लो ना भाई, मैं बोल रहा हूँ, जवाब देने दो यार, जवाब नहीं देने दे रहे आप।
हाँ दो,
बोलूं मैं?
हाँ दो ना।
हाँ, अभी देखो कैसा है, कुछ घंटा आप रोज सोते हो, करेक्ट है, कुछ उसमें खाते हो, पीते हो, टॉयलेट करते हो, है ना, सारी चीजें इसके अल्लाह ने एक निजाम, 24 घंटे का निजाम है, सही है।
हाँ हाँ हाँ। हम्म हम्म
तो ऐसे ही आपके 70 साल, 80 साल, 90 साल, 100 साल की जो जिंदगी है, इसमें आपको सारी चीजें मसरूफियात अल्लाह ने दी है।
हम्म
वैसे ही वहां पे जन्नत में भी जन्नत को मसरूफियत रहेगी।
हम्म
वो आपको अभी क्या मतलब क्या करेंगे आप ये करके?
हम्म।
अभी आप जन्नत में जाओ तो सही पहले।
नहीं तो पहले ही बता दिया है ना अल्लाह ने, रसूलुल्लाह ने।
अच्छा अच्छा, क्या बताया है बताओ।
अभी 100 मर्दों की आपको ताकत मिलेगी, 70-70 साल जो है आप सेक्स करोगे।
बिल्कुल मिलेगी। अरे भाई 100% मिलेगी, बोलो आगे बोलो, उसमें क्या दिक्कत है?
तो आप 70, आप, मैं वही कह रहा हूं कि 70-70 साल जो है आप सेक्स करोगे ना, 135 फीट की हूर जिसके स्केलेटन और गूदे दिख रहे हो,
हाँ। अरे अरे भाई मेरे, अगर आपके
यही मसरूफियत होगी ना आपकी।
सूरह नबा में आता है बड़ी छाती वाली, सूरह वाकिया में कुंवारी, हम उम्र, खेलने वाली, बड़ी बड़ी आंखों वाली।
बिल्कुल, अरे बिल्कुल आप जो पढ़ रहे हो ना, बिल्कुल सब सही है।
आप बिल्कुल बड़े-बड़े आंखें वाले मिलेगी।
तो
मेरी बात सुनो, आपके अंदर अगर ताकत है, अगर आप आधा घंटा लास्ट करते हो, 1 घंटा लास्ट करते हो, तो करते हो ना, नहीं करते हो छोटे से बीच में से?
हाँ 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 हाँ, नहीं 1 घंटा ही करते हैं ना, 70 साल थोड़ी ना करते।
मेरे तो वहाँ पे उतनी उतनी ताकत भी तो अल्लाह देगा। अभी जैसे तुमको आधे घंटे की दे रहा है, 15 मिनट की दे रहा है, 10 मिनट की दे रहा है, वहाँ पे उतनी
हाँ, तो तुम पसंद करोगे?
बैकबोन की प्रॉब्लम नहीं हो जाएगी?
बिल्कुल।
एक मिनट एक मिनट, एक मिनट एक मिनट एक मिनट, मतलब तुम 70-70 साल तक बिना सोए तुम 135 फीट की हूर जिसके 70 कपड़े पहने हो और उसकी हड्डियों के अंदर के गूदे नजर आ रहे हो, ऐसी हूर के साथ आप 70-70 साल तक सेक्स करोगे ना?
हाँ। हुँ, हुँ, हाँ। अरे अरे भैया, अगर अल्लाह ताकत दे तो आप भी करेंगे।
70 साल तक हिलते रहोगे,
हाँ
अल्लाह अगर ताकत दे, अगर अल्लाह अल्लाह अगर ताकत दे, अगर अगर आपका आधा घंटा पहले नहीं होता हो, 15 मिनट पहले नहीं होता डिस्चार्ज आप होते हो, तो आपको 15 मिनट ही करना पड़ेगा।
हाँ हाँ हाँ, तो वहां 70 साल, तो वहां 70 साल
बीच में से नहीं रोक सकते आपको।
वहां 70
बिल्कुल
करोगे।
साल हिलते रहेंगे,
बिल्कुल करेंगे।
एग्जैक्टली। चलो अभी हाँ, बस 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 आ गया जवाब, आ गया। मैं ये मुंह से आपके निकलवाना चाह रहा था।
हाँ,
इन्होंने कह दिया कि ये करेंगे 135 फीट की हूर जिसने 70 जोड़े पहने हो और उसके हड्डी के अंदर का गूदा नजर आ रहा हो, उसके साथ ये बिना सोए 70 साल जो है वो सेक्स
बिल्कुल कर हाँ, जिसको ठीक है।
70 साल कमर हिलाते रहेंगे।
करेंगे। ठीक है, चलिए। अच्छा, अभी बैक टू टॉपिक आते हैं। आप ये बता रहे थे कि कुरैश कबीले की थी हजरत आयशा, और उनको,
टॉपिक ये था,
यही तो टॉपिक था ना, मैंने आप
टॉपिक ये था। हाँ, तो आपने अपने बीच में कहा से टॉपिक ये था कि फ्रीडम फाइटर या फिर जो भी देश के सोल्जर है, तो वो जन्नत में जाएंगे कि नहीं जाएंगे?
वो नहीं नहीं, मैं बताता हूँ आपको। वो तो हो गई थी, आपने वो तो आपने वो बता दिया था।
हाँ,
हमारी बात ये चल रही थी कि हजरत आयशा जो है वो 6 साल की उम्र में उनकी शादी हुई, ठीक है?
हाँ, हम्म, हम्म, करेक्ट।
और आप कह रहे हैं कि वो कुरैश कबीले के टाइम पे वो औरतें जो है वो हट्टी कट्टी होती थी और जल्दी बड़ी हो जाती थी, ठीक है, उनको मेंस्ट्रुएशन आ जाता था मिसाल के तौर पे, ठीक है ना?
हाँ, हाँ, हम्म,
हाँ, लेकिन शादी करने के लिए मेंस्ट्रुएशन की शर्त तो नहीं है।
क्या बोले?
शादी करने के लिए इस्लाम के हिसाब से शादी करने के लिए आपका बालिग होना तो जरूरी नहीं है। शादी करने के लिए नहीं है।
नहीं है? हाँ, हाँ,
6 साल में शादी की ना हजरत आयशा से,
हाँ,
है ना? यानी आपकी बात कर रहा हूं, आप भी एक अभी 5 साल की बच्ची के साथ शादी कर सकते हैं।
हाँ। अरे भाई, मेरे वक्त के हिसाब से और फैसले लिए जाते थे। अभी आप अगर बोलेंगे, सुनो सुनो, मेरी बात सुन लो, मेरी बात, जवाब दे रहा हूँ, मैं जवाब दे रहा हूँ, मैं जवाब दे रहा हूँ, सुन लो।
नहीं नहीं, ओ ओ ओ ओ ओ ओ, क्या आप अभी, एक मिनट, हाँ दो, हम्म
हाँ, अभी आपको बोले कि आग जलाओ तो क्या पत्थर घिसोगे?
पत्थर घिसोगे क्या?
नहीं ना, नबी अच्छा तो ये आप कहना चाह रहे हो, मैं बता रहा हूँ ना, मैं जवाब दे रहा हूँ ना, मैं जवाब दे रहा हूँ।
अरे पत्थर घिसोगे क्या? अरे भाई मेरे पत्थर, अरे मेरे पहले बात सुन लो, जवाब दो, जवाब जवाब दो, जवाब दो।
नहीं, नहीं घिसूंगा, मैं लाइटर यूज करूंगा।
हाँ, क्यों?
हाँ, क्योंकि मैं दिमाग वाला हूं, मैं 1400 साल पहले जो किसी ने किया उसको कयामत तक के लिए उसवतुन हसना नहीं मानूंगा।
क्या किया? अच्छा क्या किया है मुझे बताओ।
किसी भी exmuslim के सवालों का जवाब इन लोगों के पास नहीं है, इसीलिए ये लोग हर डिबेट के टॉपिक को बार बार चेंज करने की कोशिश करते रहते हैं।
6 साल की बच्ची से शादी किया है, आप करोगे?
वो उस टाइम पे अगर तुम बोल रहे कि पैदा होते बच्चे को गाड़ देना सही था क्या?
वो आपके पास हवाला पेंडिंग है ना, हवाला पेंडिंग है।
हाँ तो आप आओ ना फिर। अरे आपका भी तो यहाँ पे आना पेंडिंग है, आओ बाद में, कब आओगे?
वो आप सुनो, सुनो मेरी बात सुनो, आपको देखो जज्बाती होने की जरूरत नहीं है, सुनो मेरी बात।
तो आप, हाँ, आप कैसे कर रहे हो?
आपने कोई क्लेम किया है, अरे रुको तो सही, आपने अगर क्लेम किया है तो दलील देने की जिम्मेदारी आपकी, आप ये नहीं कह सकते यहाँ आओ वहां आओ।
हाँ।
मैं ये बोल रहा हूँ, चलो थोड़ी देर के लिए मान लेते, अरे
अरे भाई, आपसे शख्स तो कोई खाली नहीं है, मैं हूँ खाली, मैं आप बात कर सकते हो।
मैं हाँ तो लेके आओ ना, हवाला लेके आओ, हवाला लेके आओ, हवाला लेके आओ।
मुझे नॉलेज है, मैं उतना ढूंढ लो।
नहीं, बिना नॉलेज के बिना हवाला के आप बात नहीं कर सकते, ठीक है?
नहीं तो अरे मुझे बात दो, आपने 4 बंदे काम पे बिठाए हैं आपकी दुकान चलाने के लिए, और इस्लाम को मैंने अच्छा ये पैसा मिल रहा है आपको?
यानी बिना हवाले के बात करोगे। यार तुम लोगों को क्या प्रॉब्लम है?
जो मेरी बात सुनो, जो पैसा आपको मिल रहा है यूट्यूब से नहीं मिल रहा है?
तो उससे आपको क्या प्रॉब्लम है?
लोग डोनेट नहीं कर रहे हैं।
आपकी क्यों
अरे इस्लाम को
रसूलुल्लाह भी लेते थे, रसूलुल्लाह भी लेते थे।
जल रही है?
भी देखो, मोहतरमा को भी तकलीफ हुई, देखो मतलब पैसा मिल रहा है।
अरे क्योंकि
नबी तो लूटते थे माले गनीमत के नाम पे।
मुझे कोई तकलीफ नहीं, मेरा कोई चैनल नहीं, अपना मुंह बंद रखें प्लीज, प्लीज।
मेरे भाई इमाम शेख भाई, वो तो अरे सुनो तो सही, रसूलुल्लाह भी लेते थे, रसूलुल्लाह भी लेते थे, रसूलुल्लाह भी लेते थे।
अरे पैसा मिल रहा है, पैसा मिल रहा है। हाँ? क्या लेते थे? क्या लेते थे?
हाँ, पैसे लेते थे, गिफ्ट लेते थे।
क्या लेते थे?
अल्लाह खुद कहता है Quran में कि जब रसूलुल्लाह से मिलने के लिए जाओ तो गिफ्ट लेके जाओ।
अच्छा अच्छा, तो क्या मतलब उसका मतलब क्या माने क्या थे?
हाँ, तो इसमें मैं बोल रहा हूँ कि मेरे ऊपर सवाल उठाने से पहले रसूलुल्लाह पे सवाल उठाओ इस मामले में।
उसके माने क्या थे?
क्या माने थे, क्या माने थे?
हादिया लेके जाना, माने क्या थे?
हाँ वही गिफ्ट।
सर आप किसी बुजुर्ग से मिलने जा रहे हो, आपके घर के जो बड़े हैं, दादा है, परदादा है, नाना है, नानी है, तो उनके वास्ते आप कुछ लेके जाते हो तो?
हाँ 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 हाँ, तो मेरे भाई मैं कहाँ कह रहा हूँ कि वो गलत, एक मिनट, मैं कहाँ कह रहा हूँ गलत है। अगर मुझे कोई गिफ्ट कर रहा है, सुनो
हाँ, वो उनके
यार, पहले सुन लो, मैंने म्यूट किया, रुक जाओ एक मिनट, मैं आपको मौका देता हूँ, रुक जाओ, क्योंकि आप एक साथ बात हो रही है ना तो आपकी आवाज दब जा रही है। मैं ये कह रहा हूं कि जिस तरीके से, अरे म्यूट है जनाब, बोल दिया तो भी बोल रहे हो। मैं कह रहा हूं जिस तरीके से रसूलुल्लाह के पास मिलने जाने के लिए अल्लाह ने ये कहा है कि तुम लेके जाओ, गिफ्ट लेके जाओ, हदिया लेके जाओ, तो भाई कोई मुझे अगर दे देता है, गिफ्ट कर रहा है या हदिया दे रहा है, तो तुम्हारी क्यों जल रही है इतनी? अब इसका जवाब दो।
बोलूं मैं अभी?
कर दिया मैं। हाँ बोलिए,
अच्छा, रसूलुल्लाह वहाँ पे पैसा कमाने के लिए नहीं बैठे थे, आप पैसा कमाने के लिए बैठे हो।
क्या करने बैठे थे?
हाँ, अरे वो
अरे माले गनीमत, पूरा माले गनीमत जो लूट के लाते थे, लूट का माल, उसमें तो जिंदगी चल रही थी।
अच्छा, आपने देखा है?
हाँ, हदीसों में लिखा है।
क्या देखा? अच्छा, हदीस सही है?
क्या काम था? एक मिनट, बिल्कुल सही हदीस है।
हदीस, एक मिनट।
मैं अच्छा, रसूलुल्लाह क्या बिजनेस करते थे?
हाँ
नबूवत के बाद रसूलुल्लाह क्या बिजनेस करते थे?
हाँ।
सोर्स ऑफ इनकम क्या था उनका? घर कैसे चलता था? 11 बीवियां कैसे पाल रहे थे?
11 बीवियां कैसे पाल रहे थे, आपने पढ़ा है?
हाँ, अरे भाई यहाँ एक सामने वाले को इधर एक बीवी पालना जो है भारी पड़ जाता है। रसूलुल्लाह 11-11 बीवियां पाल रहे थे, क्या था सोर्स ऑफ इनकम?
हम्म।
अगर लूट मार का माल नहीं था तो क्या था बताओ?
हम्म। लूट मार।
माले गनीमत वही है, जाके किसी कबीले को लूटो, मार के वहां का माल लूट के लेके आओ, उसमें क्या है?
हाँ,
वो छोड़ दो, तुम सोर्स ऑफ इनकम बताओ।
सूरा अनफाल का मतलब ही होता है जंग में लूटा माल। अनफाल जो सूरा है मतलब ही होता है
जंग में लूटा हुआ माल, जंग में
क्या मतलब है बताओ?
सूरा
मोहतरमा कुछ बोल रहे।
लूटा हुआ,
अनफाल यानी माल गनीमत, जंग में लूटा माल।
जंग में लूटा हुआ माल तो है वो।
हाँ, तो वो अच्छा, गवर्नमेंट अभी टैक्स ले रही है तकरीबन 49 और 55% वो।
अरे मेरे भाई, कहाँ इसको टैक्स से, कहाँ टैक्स से जोड़ रहे हो यार, कुछ तो शर्म करो यार। <laughs> टैक्स से।
अच्छा, टैक्स मतलब, अच्छा 55% टैक्स लेना वो।
साहिल टैक्स से कंपेयर करा लूट के माल को इस पे वीडियो।
तो देखा दोस्तों, यही असली इस्लाम। आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर लें, साथ में बेल बटन भी दबा दें जिससे हमारी आने वाली वीडियो लगातार आप तक पहुंचती रहे। हम आगे भी इसी तरह इस्लाम को एक्सपोज करते रहेंगे। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर जरूर करें। इस्लामिक कर्ज से बचें, अपना ख्याल रखें। जय हिंद, वंदे मातरम।